Hello everyone, welcome back to my channel. In this video we will start a new chapter and the chapter name is integers. Integers समझने से पहले हम कुछ नंबर्स के बारे में समझ लेते हैं। नेचुरल नंबर्स, होल नंबर्स, वैसे ही हमारे इंटीजर्स भी होते हैं। तो नेचुरल नंबर्स कौन से नंबर्स होते हैं? नेचुरल नंबर वो नंबर्स होते हैं जो वन से स्टार्ट होते हैं और इन्फिनिटी तक जाते हैं, मीन्स आगे आगे जाते जाते हैं। मीन्स सारे नंबर जो नंबर वन से स्टार्ट होने वाले नंबर नेचुरल नंबर्स कहलाते हैं। होल नंबर्स, होल नंबर्स वो नंबर होते हैं जो ज़ीरो से स्टार्ट होते हैं और फिर आगे जाते हैं, मीन्स ज़ीरो से लेके बाकी के सारे नंबर्स होल नंबर्स कहलाते हैं। ऐसे ही integers, integers जो हमारे मतलब ज़ीरो से भी स्टार्ट हो, जो हमारे ज़ीरो से स्टार्ट होते हैं, मतलब पॉजिटिव नंबर्स भी होते हैं इसके आगे भी, और हमारे निगेटिव नंबर्स भी होते हैं इसके आगे भी। ये सारे नंबर्स हमारे क्या कहलाते हैं? Integers कहलाते हैं। मतलब integers पॉजिटिव और निगेटिव दोनों होते हैं। पॉजिटिव integers वो integers होंगे जो पॉजिटिव हों, means positive integers, positive integers जिन जो प्लस वाले हों, जैसे one, two, three and so on, ऐसे नंबर्स पॉजिटिव integers कहलाते हैं। निगेटिव integers, निगेटिव integers जो माइनस वाले नंबर्स हों, मतलब निगेटिव हों, जैसे minus one, minus two, minus three, ऐसे नंबर्स, इन्हें हम निगेटिव integers बोलते हैं। तो ये हमारे पॉजिटिव integers और निगेटिव integers टू टाइप के integers हैं। चलिए इनसे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, compare the following pair of number using greater और लेस देन साइन। यहाँ पे हमें कंपेयर करना है दो नंबर्स में जो ग्रेटर और लेस देन साइन हो। तो यहाँ पे लिखा है नाइन और ये है माइनस नाइन। हमेशा हमें हमें हमेशा याद रखना है जो नंबर माइनस में जितना बड़ा होगा उसकी वैल्यू उतनी ही छोटी होगी। मीन्स यहाँ पे नाइन और माइन ये नाइन और माइनस नाइन में माइनस नाइन जो होगा वो छोटा होगा और नाइन बड़ा होगा। तो इसमें साइन बना देते हैं नाइन की तरफ ग्रेटर का साइन। नेक्स्ट है बी वाला माइनस वन और जीरो।
हमारा पॉजिटिव वाले नंबर्स बड़े होते हैं और निगेटिव वाले नंबर्स छोटे होते हैं। तो कौन जीरो से छोटा कौन सा नंबर होगा? माइनस वन। तो ये माइनस जीरो क्या हो गया? बड़ा हो गया। इसकी तरफ साइन बना देते हैं, जीरो की तरफ ग्रेटर का साइन। नेक्स्ट है माइनस सिक्सटीन और ट्वेंटी। पॉजिटिव वाले नंबर्स हमेशा बड़े होते हैं, चाहे वो छोटे दिख रहे हो तब भी वो बड़े होंगे। तो माइनस सिक्सटीन में से और ट्वेंटी में से कौन सा बड़ा हो जाएगा? माइनस ट्वेंटी। ऐसे ही जब माइनस के साइन लगा होता है तो अपोजिट होता है, मीन्स जो नंबर जितना बड़ा है उसकी वैल्यू उतनी ही छोटी होगी और जो नंबर छोटा है उसकी वैल्यू बड़ी होगी। तो इसमें माइनस वन हंड्रेड फाइव और माइनस टू हंड्रेड में से कौन सा छोटा हुआ? Minus two hundred. Minus one hundred five बड़ा हो गया। नेक्स्ट ई वाला जीरो और माइनस नाइन में से अभी मैंने ऊपर बताया था कौन सा बड़ा होगा? जीरो बड़ा होगा। नेक्स्ट एफ वाला है, अब यहाँ पे minus one hundred five hundred sixteen और minus one five hundred seventeen. छोटे वाले नंबर बड़े होते हैं, बड़े वाले नंबर छोटे होते हैं, माइनस का साइन लगा होता है तब। तो कौन सा बड़ा हो गया? Minus five hundred sixteen. Next question है write the integers line between the following pair. हमें इनके बीच के इंटीजर्स लिखने हैं कि कौन कौन से नंबर्स आएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा write the integers line between the following pair. हमें दो नंबर्स दे रखे हैं, इनके बीच के इंटीजर्स लिखने हैं, मीन्स इनके बीच के नंबर्स लिखने हैं। जीरो से एट तक के नंबर्स के बीच में क्या आएगा? हमारे नंबर्स आ जाएंगे one two three four five six seven. ये हो गए हमारे जीरो से एट के बीच के नंबर्स हो गए। नेक्स्ट है हमारा माइनस फाइव से लेके प्लस फाइव तक के बीच के नंबर्स लिखने हैं। तो माइनस फाइव हमारा लेफ्ट साइड में आता है और प्लस जो होते हैं हमारे प्लस की वैल्यूज हमारी राइट साइड में होती है और बीच में हमारा क्या होता है? जीरो होता है। तो हमें इनके बीच के सारे नंबर्स लिखने हैं। तो माइनस फोर, इसके बाद क्या आता है हमारा minus three, minus two, minus one, zero और जीरो के बाद कौन से आते हैं? वन टू थ्री फोर। तो यहाँ से लेके माइनस थ्री से लेके थ्री तक के नंबर्स हमारे इनके बीच के नंबर्स हो गए। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, राइट फोर निगेटिव इंटीजर्स। हमें राइट जो ये क्वेश्चंस दिए हैं इनके फोर निगेटिव इंटीजर्स लिखने हैं, मतलब माइनस वाले इंटीजर्स लिखने हैं। Greater than twenty two, twenty two से बड़े नंबर्स लिखने हैं। अभी मैंने बताया था कि माइनस में जो नंबर्स जिसकी वैल्यू जितने बड़ा नंबर होता है उसकी वैल्यू उतनी कम होती है। तो हमें ग्रेटेस्ट नंबर लिखने हैं तो हम ट्वेंटी टू से छोटे नंबर्स लिखेंगे, जैसे ट्वेंटी वन माइनस का ट्वेंटी माइनस का माइनस का नाइनटीन, माइनस का सिक्सटीन, माइनस का एटीन। हम कोई से भी नंबर्स फोर लिख सकते हैं। हमें यहाँ पे फोर नंबर्स दिया था तो हम कोई से भी नंबर्स लिखते हैं। माइनस एटीन भी लिख सकते थे, minus seventeen, minus fifteen, minus one, minus two, minus three, कोई से भी नंबर्स लिख सकते थे ट्वेंटी टू से छोटे, माइनस ट्वेंटी टू से छोटे नंबर्स में, क्योंकि हम जो माइनस की वैल्यू होती है वो छोटे नंबर्स की बड़ी होती है और जितना बड़ा नंबर होगा उसकी वैल्यू उतनी ही छोटी होगी। नेक्स्ट है लेस देन थर्टी टू, मतलब थर्टी टू से छोटा नंबर। अब उल्टा कर रहे हैं, जब बड़ा पूछा था तो हमने नंबर्स छोटे लिखे थे, अब छोटा पूछा है तो नंबर्स हम कौन से लिखेंगे, बड़े लिखेंगे, क्योंकि माइनस में क्या हो जाता है, उल्टा हो जाता है। अब बड़ा लिखना है, इससे छोटा लिखना है तो thirty three minus thirty four minus thirty five and minus thirty six. और भी नंबर्स लिख सकते हैं हम लेस देन जो हमारे इससे बड़े हों, इससे छोटे होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, Arrange in ascending order. Number को हमें असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करना है। तो असेंडिंग ऑर्डर में हमें पता है कि हम क्या लिखते हैं, सबसे पहले छोटा, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा, फिर सबसे बड़ा। तो यहाँ पे सबसे छोटा नंबर हमारा कौन सा होगा, माइनस का होगा, जो सबसे बड़ा नंबर दिख रहा होगा। माइनस टेन हमारा सबसे छोटा नंबर होगा क्योंकि माइनस में वैल्यूज उल्टी होती हैं। फिर हमारा माइनस का नाइन, फिर माइनस सेवन, फिर माइनस फाइव, इसके बाद ज़ीरो, फिर थ्री एंड फिर फाइव। ये हमारा अरेंज हो गया असेंडिंग ऑर्डर में। नेक्स्ट क्वेश्चन को हमें डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करना है। डिसेंडिंग ऑर्डर में हम सबसे बड़ा नंबर लिखते हैं, तो सबसे बड़ा नंबर कौन सा होगा, जिसकी वैल्यू सबसे छोटी है, मतलब माइनस वन। यहाँ सारे नंबर माइनस के हैं तो सबसे छोटा वाला नंबर सबसे पहले, क्योंकि इसकी वैल्यू हमारी सबसे ज़्यादा बड़ी होगी। फिर माइनस सेवन, फिर माइनस फिफ्टीन, फिर माइनस एटीन, फिर माइनस का ट्वेंटी। नेक्स्ट क्वेश्चन है फाइंड द वैल्यू. इन नंबर्स की हमें वैल्यू फाइंड करनी है। ये हमारा, ये जो साइन है ये हमारा एब्सोल्यूट वैल्यू का है। इसको सॉल्व करने के लिए हम क्या करते हैं, जहाँ पे भी हमारा ये वाला साइन एस एम साइन लगा होता है और इसमें माइनस की कोई वैल्यू लिखी होती है, जैसे माइनस वन, माइनस टू या माइनस कुछ भी, तो हम जब ये वैल्यू हटाते हैं, मीन्स ये वाला साइन एब्सोल्यूट का हटाते हैं, तो ये वैल्यू हमारी प्लस में आ जाती है। बस इनको हटाने के बाद हम वैल्यू प्लस में लिख लेते हैं। और अगर हमारे वैल्यू ऐसे लिखी हुई है जैसे माइनस बाहर लगा है, अभी मैं ये क्वेश्चन सॉल्व करूंगी तब बताती हूँ। इसे फर्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं सिक्स। अब ये वैल्यू एब्सोल्यूट का साइन हम हटाएंगे तो ये माइनस का टेन किस में आ जाएगा, प्लस में आ जाएगा चेंज। इसको सॉल्व कर लेंगे तो आंसर क्या हो जाएगा, माइनस, ये माइनस का टेन हमारा प्लस में आ गया क्योंकि ये एब्सोल्यूट वैल्यू का साइन हमने हटा लिया। ये आंसर कितना हो गया, सिक्सटीन।
अब यहाँ पे हमें दे रखा है माइनस बाहर भी दे रखा है और माइनस अंदर भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, माइनस बाहर भी है और माइनस अंदर भी है, तो अभी हम सिर्फ पहले इतना देखेंगे इस नंबर को। अब इसको हम सॉल्व करेंगे तो क्या होगा, माइनस सेवन किसमें आ जाएगा हमारा, प्लस में आ जाएगा, ये हो गया। और जो बाहर माइनस लगा है फिर हम इसे माइनस यहाँ पे राइट कर देंगे, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। मीन्स अगर ऐसे कोई क्वेश्चन दिया होता है जिसमें माइनस बाहर और अंदर दोनों होता है तो बाहर वाला माइनस नंबर के साथ आता है, लेकिन अंदर वाला माइनस हम हटा देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, राइट द अपोजिट ऑफ। इन नंबर्स के हमें अपोजिट लिखने हैं, मतलब उल्टे लिखने हैं। जो नंबर प्लस में है उसे माइनस में लिखना है और जो माइनस में है उसे प्लस में लिखना है। फर्स्ट नंबर हमारा माइनस में है तो इसका अपोजिट क्या हो जाएगा, टू थर्टी फोर, किसका, प्लस का। ये हो गया आंसर। नेक्स्ट है, ये नंबर हमारा प्लस का है, पॉजिटिव है, तो इसको हम अपोजिट में क्या चेंज करेंगे, निगेटिव कर देंगे, तो ये निगेटिव का हो जाएगा और ये हो जाएगा हमारा आंसर। आई होप आप लोगों को ये क्वेश्चन समझ में आए होंगे। Thank you.